Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी। आज ये हमारी सौवीं वीडियो है, हंड्रेड वीडियोस आज ये हमारी है। तो हमारा जो परिवार है वो धीरे धीरे बड़ा होता जा रहा है। खैर, इसकी आप सभी को बधाइयाँ। आज हम jurisprudence का काफ़ी दिनों बाद में लेक्चर लेके आ रहा हूँ। बीच में कुछ मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था the pharmacy act, ठीक है। Pharmacy एक्ट के बाद जो है आज हम पढ़ेंगे state and joint state pharmacy council. State and joint state pharmacy council. बहुत से लोग कमेंट करके बोल रहे थे कि मेरी राइटिंग जो है उनको समझ में नहीं आती। मुझे पता है मेरी राइटिंग बहुत अच्छी है, इतनी अच्छी कि वो सिर्फ मेरे ही समझ में आती है, ठीक है। इसलिए मैंने अब क्या करा है, अब से मैं pdf जो है टाइप करके या किसी भी बुक से जो है कॉपी पेस्ट करके जो है उसके मैंने नोट्स जो है बना के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, तो आप वहाँ से नोट्स जरूर ले लीजिएगा, ठीक है। Jurisprudence ऐसा subject है कि एक एक लाइन को मैं पढ़ के नहीं सुना सकता, है ना, थियोरिटिकल ज़्यादा है। तो जो मेन मेन topic है, मेन मेन जो कंसेप्ट है वो मैं आपको बताऊंगा। बाकी जो है आप लोग जो है नीचे नोट्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बहुत सारे लोग पूछते हैं भाई डिस्क्रिप्शन, भाई नोट्स कहाँ है, भाई नोट्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करो, उसमें आपको मिल जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप भी है मेरा, वहाँ भी आप जाके कोई मुझसे कुछ क्वेश्चन पूछना है तो टेलीग्राम ग्रुप में या फिर इंस्टा पे आप जो है मेरे को डीएम कर सकते हैं। अब हम मुद्दे पे आते हैं। आज हम बात करेंगे state and joint state pharmacy council पे, ठीक है। देखो, state मतलब राज्य, ठीक है। हर राज्य जो है अपना एक Pharmacy काउंसिल बनाता है। ईच state ऑफ इंडिया, मैं पढ़ भी रहा हूं बीच बीच में, can constitute state pharmacy council under the provision of Pharmacy Act by their respective state government, ठीक है। जो state गवर्नमेंट है वो आपकी एक state pharmacy council बना देती है। और joint state pharmacy council क्या होती है? Joint State Pharmacy Council can also be constituted where two or more state agree to serve to need the, uh, needs of the other participating state. कहने का क्या मतलब है, अब बताइए मैंने क्या बोला। State pharmacy council मतलब state की जो Pharmacy काउंसिल है। Joint state pharmacy council मतलब जब दो जो state pharmacy council है वो मिलके जो है कुछ स्पेसिफिक काम करते हैं, वो आ गया आपका joint state pharmacy council. अब इसमें क्या है आपका state pharmacy council और joint state pharmacy council दोनों के कुछ कॉम्पोजिशंस होते हैं, ठीक है, जैसा कि हम हमेशा पढ़ते हैं। एक होता है इसमें इलेक्टेड मेंबर्स, इलेक्टेड मेंबर्स, दूसरा होता है नॉमिनेटेड मेंबर्स, ठीक है, नॉमिनेटेड मेंबर्स, और तीसरा होता है एक्स ऑफिशियो मेंबर्स।
ठीक है, इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर और एक्स ऑफिशियो मेंबर्स। अब ये दोनों क्या होते हैं ये सब मैंने नोट्स में दे रखा है, सिर्फ एक बार आपको रीडिंग करनी है, आपके समझ में आ जाएगा कौन से कितने मेंबर होते हैं, कौन से क्या होता है, सब कुछ उसमें मैंने आपको दे रखा है। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूंगा, मैं उस पर अभी नहीं पढ़ा रहा हूं उसे क्योंकि मैंने नोट्स में दे रखा है, फिर लेक्चर ना बहुत बड़ा हो जाता है। ठीक है, फिर आप कहते हो कि भाई बहुत बड़ा लेक्चर बना दिया। ठीक है, अब देखिए, अब हम बात करेंगे फंक्शन की, क्या इनके फंक्शन क्या क्या होते हैं, ये क्या करता है। ठीक है, फंक्शंस, फंक्शंस देखिए, अगर हम फंक्शन की बात करें, फंक्शन मतलब कार्य प्रणाली, क्या ये काम करता है। पहला तो है कि ये जो है आपका इंस्पेक्शन कर सकता है। अब बताइए मैंने क्या बोला, इंस्पेक्शन कर सकता है मतलब the state and joint state pharmacy council with permission from the respective state government may appoint a sufficient number of inspectors having prescribed qualification. कुछ क्वालिफिकेशन है जो इन्होंने प्रिस्क्राइब की हुई है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग जो है आप जो है एक ग्रुप ऑफ इंस्पेक्टर को प्रिपेयर करोगे, इंस्पेक्टर को अपॉइंट करोगे, ठीक है, और उसके बाद वो क्या करेगा आपका, वो इंस्पेक्ट करेगा। क्या इंस्पेक्ट करेगा? कोई भी प्रीमिसेस, कोई भी एरिया, इंडस्ट्री है भाई, इंडस्ट्री को जाके इंस्पेक्ट कर सकता है, ठीक है। उसके अलावा क्या कर सकता है, कोई डिस्पेंसिंग हॉस्पिटल है या कोई क्लिनिक है उसको जाके कर सकता है, ठीक है। तो ये जितना भी इंस्पेक्शन का काम होता है ये आपका इसके अंदर आता है, state and joint state pharmacy council के अंदर, ठीक है। ये सब कुछ इसके फंक्शन होते हैं। तो ये है इसका topic. उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं registration of pharmacist in the first and subsequent registers, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है, आपको पता है जब भी आप बी फार्म कर लोगे या जिन लोगों ने डिप्लोमा कर लिया है तो उनका रजिस्ट्रेशन हुआ होगा, ये उसी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। रजिस्ट्रेशन सबसे पहले एक फर्स्ट रजिस्टर नाम की एक रजिस्टर होता है, उसमें होता है, उसे हम बोलते हैं फर्स्ट रजिस्टर। उसके बाद सब्सिक्वेंट रजिस्टर में आगे नाम चलता रहता है, ठीक है, जिसे बोलते हैं रिन्यू करवाना। बताइए मैंने क्या बोला, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये भी अकॉर्डिंग टू किसके है, Pharmacy एक्ट 1948 के। ये क्या करता है, The Pharmacy Act 1948 provides for the registration of pharmaceuticals, sorry, for the registration of pharmacists in all the state of India. सभी state में रहता है, state pharmacy council इसको करवाती है, आपको उस state में जाना होता है। जैसे I am from Uttarakhand, तो मुझे कहाँ जाना होता था, देहरादून, ठीक है। जैसे कोई हिमाचल में है तो वो शिमला जाके उसका ऑफिस है, वहां जाके आप रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा सकते हैं, ठीक है।
कुछ इसमें चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी भाई, क्या क्या होता है। एक तो आपका पूरा नाम चाहिए, ठीक है, आपका रेजिडेंस एड्रेस चाहिए, आपका डेट ऑफ बर्थ चाहिए, ठीक है, और रजिस्टर में जो फर्स्ट डेट है उसकी एंट्री, मतलब वो प्रॉपर लिखा जाएगा कि भाई इस डेट को आपका पहला जो है रजिस्ट्रेशन हुआ है, ठीक है। आपका प्रोफेशनल एड्रेस, ठीक है, वो लिखा जाएगा, ठीक है, और आपके पास क्या डिग्री है, क्या आपने किया है, वो सब कुछ जो है इस फर्स्ट रजिस्टर के अंदर लिखा जाएगा आपका, ठीक है। अब फर्स्ट रजिस्टर क्या होता है, देखो फर्स्ट रजिस्टर के लिए भी एक तीन लोगों की एक कमेटी सी होती है, उस कमेटी के अकॉर्डिंग जो है उस, उसमें एक रजिस्ट्रार भी दिया रहता है। तीन लोग होते हैं आपका, एक, दो और तीन, ठीक है, और इनके साथ एज एक जो है आपका रजिस्ट्रार भी होगा जो एज अ सेक्रेटरी वर्क करेगा, ठीक है। ये तीन लोग हो गए और इसके साथ रजिस्ट्रार जो है एज अ सेक्रेटरी वर्क करेगा, ठीक है। ये लोग मिलके जो है आपका फर्स्ट रजिस्टर तैयार करते हैं और उसमें जो है सब कुछ लिखा जाता है, ठीक है। The state government then appoint a date before which all applicants applications for registration, ठीक है, accompanied by the prescribed fee should reach the registration tribunal. कहने का क्या मतलब है, इसकी एक फीस भी होती है। आपको, आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है ना तो आप लोगों को पता होगा, जिन्होंने नहीं किया है तो वो अब करेंगे, जो डिप्लोमा करके आए हैं, जो डिप्लोमा कर रहे हैं वो उनको पता होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है आपका, जिन्होंने जो बी फार्म कर रहे हैं ना उन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया होगा, वो फोर्थ ईयर के बाद रजिस्ट्रेशन करेंगे जब आपके पास डिग्री मिल जाएगी आपको बी फार्म की, है ना। तो ये क्या करती है, ये कमेटी जो है आपका रजिस्ट्रेशन कराने में हेल्प करती है, बस इतना ही है, इसमें कोई कंसेप्ट नहीं है, मैं ज़्यादा डीप नहीं जा रहा हूँ क्योंकि आप जैसे ही नोट्स को एक बार रीड करोगे ना तो आपके समझ में ये चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट रजिस्टर में किसकी एंट्री होगी उस पर्सन का क्वालिफिकेशन भी देखा जाएगा, ठीक है। एक तो यह है कि 18 साल से ऊपर उसकी उम्र होनी चाहिए। दूसरा क्या है कि जो फी है उसकी, वो फीस उसने सबमिट की हुई होनी चाहिए, ठीक है, और सारी बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आपका फिर है सब्सिक्वेंट रजिस्टर। सब्सिक्वेंट रजिस्टर क्या होता है, जब फर्स्ट रजिस्टर में आ जाता है कॉपी, फर्स्ट रजिस्टर में नाम आ जाता है, उसके बाद फिर उसको फर्दर जो है उसी आगे चल के सब्सिक्वेंट रजिस्टर में उसका नाम दिया रहता है। उसकी भी लिमिटेशन यही है, आ, मतलब उसके भी लिमिटेशन नहीं, उसके भी जो शर्त है वो यही है कि 18 साल से ऊपर आपकी उम्र होनी चाहिए। दूसरा, प्रेस्क्राइब्ड फी आपको उसमें देनी है। उसके बाद हमारा लास्ट आता है ऑफिस ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज। कहने का क्या मतलब है, कुछ ऐसे अराजक तत्व भी होते हैं। अराजक तत्व बताइए, मैंने कितना प्यारा वर्ड ले लिया। मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जो फेक चीजें शो करने की कोशिश करते हैं, तो उनके लिए पेनल्टीज लगाई जाती है, उनको दंड या सजा मिलती है, ठीक है। जैसे falsely claiming to be registered pharmacist. कुछ लोग क्या करते हैं, अपना फर्जी जो है एक रजिस्ट्रेशन कार्ड बना देते हैं, जो फार्मासिस्ट का जो कार्ड बनता है आपका, ठीक है, सर्टिफिकेट जो रहता है वो अपना फर्जी बना लेते हैं, नकली बना लेते हैं, ठीक है। उससे जो वो कोई शॉप वगैरह खोल देंगे या कुछ ऐसा फर्जी वाला करने लग जाएंगे, तो उसके लिए जो है अगर वो पकड़ा गया, ठीक है, तो उसको जो है उसके लिए जुर्माना है अब पाँच सौ रुपया, पाँच सौ से हज़ार रुपया और जेल छः महीने की, ये कुछ है, ठीक है। अब मैं एग्जैक्टली इसको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ें घटती बढ़ती रहती हैं अकॉर्डिंग टू लॉ। अब लॉ में आ गया कि दो हज़ार रुपये लेने हैं, जैसे अभी आपने देखा होगा बहुत साल पहले एकदम से जो है व्हीकल जो टू व्हीलर जो ये लॉ है ये चेंज कर दिया गया, वैसे ही जो है ये लॉ जो है चेंज करते रहते हैं, पेनल्टीज की जो स्पेसिफिक मनी होती है वो चेंज होती रहती है, इसलिए मैं स्पेसिफिक बता नहीं रहा हूँ कि कितना रुपया जुर्माना है क्या है। बस मैं ये बता देता हूँ कि किस किस चीज़ में ये रहता है। पहला तो मैंने बताया कि जब आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट का फॉल्स क्लेम करते हो, नहीं होते हो फिर भी क्लेम करते हो। उसके बाद जब आप अनरजिस्टर्ड बंदा अगर डिस्पेंस कर रहा है दवाई को, Pharmacy में बैठा हुआ है, उसके पास ना कोई डिग्री है ना कोई एक्सपीरियंस है, ठीक है, अब उसके पास तो आम जब पब्लिक आ रही है ना भाई, अब आम पब्लिक को कुछ भी दवाई दिए जा रहा है, पैरासीटामोल है उसको जो है आपको कुछ और ही दे दे रहा है वो, है ना, तो ये भी एक क्या है पेनल्टी के अंदर आता है, ये भी एक गलत हरकत है। उसके बाद है पेनल्टी फॉर ऑब्स्ट्रक्टिंग इंस्पेक्टर्स, जो इंस्पेक्टर्स होते हैं ड्रग इंस्पेक्टर या कोई भी इंस्पेक्टर, ठीक है, अगर आप उनके काम में जो वो आपसे कोई डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं या आपसे कुछ सैंपल वगैरह मांग रहे हैं, आप ज़बरदस्ती उंगली किए जा रहे हो, ज़बरदस्ती एक बाधा बन रहे हो उनके काम में, तो भी जो है आपको जेल हो सकती है छः महीने तक की, ठीक है, और जुर्माना हो सकता है। तो ये थी आज की वीडियो। आज हमने सिंपल सा, आज हमने कुछ भी नहीं पढ़ा, हमने बेसिक जो है आज state pharmacy council और joint state pharmacy council के बारे में पढ़ा, ठीक है, वो क्या होता है, दोनों में कौन कौन से मेंबर्स होते हैं। तीन मेंबर्स हमने पढ़े थे, इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर और एक्स ऑफिशियो मेंबर, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। उसके बाद हमने इसकी फंक्शनिंग के बारे में पढ़ा, फंक्शनिंग के बाद हमने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को जाना कि भाई कैसे कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है, क्या फर्स्ट रजिस्टर होता है, क्या सब्सिक्वेंट रजिस्टर होता है। और उसके बाद हमने देखा कि पेनल्टीज, क्वालिफिकेशन भी देख ली थी हमने कि क्या चाहिए क्वालिफिकेशन में, फर्स्ट रजिस्टर में नाम डालने के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। और उसके बाद ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज हमने देखी कि भाई कौन कौन से दंड जो है या सज़ा जो है मिलेगी अगर आपने कुछ कांड किया, कुछ गलत काम किया तो, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की सौवीं वीडियो, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.